जिले में पिछले पौने दो वर्षों से जारी कोरोना महामारी के चलते एस टी बस सेवा बंद कर दी थी, जो कि आज तक ग्रामीण भागों में शुरू नहीं हो सकी है। हालांकि जिला प्रशासन ने अब सभी क्षेत्रों को खोल दिया और मंदिर और स्कूलों को भी शुरू करने की घोषणा कर दी गई है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी एस टी नहीं पहुंचने से यात्रियों के साथ ही स्कूली छात्रों व पालकों के लिए समस्या बनी हुई है। सरकार ने स्कूल खोलने का तो निर्णय लिया, लेकिन एस टी बसों के ग्रामीण भागों तक पहुंचने के लिए ध्यान नहीं दिया गया।
जिले की तहसीलों में आज भी एक गांव से दूसरे गांव तथा शहर में आने जाने के लिए एसटी बस ही एकमात्र साधन है। हर गांव में पहले एसटी बस की कम से कम पांच फेरियां हुआ करती थी, जिससे गांव के यात्री, नौकरी पेशा लोगों के साथ विद्यार्थियों को भी काफी सुविधा हुआ करती थी। लेकिन कोरोना काल से एसटी बसों की फेरियां बंद होने से ग्रामीणों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। लोग अपने गंतव्य तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। अब जब सरकार ने ग्रामीण भागों में पांचवीं से बारहवीं तक स्कूल खोलने का निर्णय लिया है, तो एसटी बसें भी शुरू की जानी चाहिए। बिना एसटी बस छात्र स्कूलों तक कैसे पहुंच पाएंगे? ये सवाल पालकों द्वारा उठाया जा रहा है। बारिश के दिनों में छात्रों के लिए एसटी बस ही सहारा होती है। पालकों सहित ग्रामीण भागों के नागरिकों के लिए एसटी महामंडल द्वारा इस दिशा में जल्द से जल्द निर्णय लेने की मांग की है।